तो आज फिर इक न्यूरेसिपी आपके साथ सेर करने वाली हूँ वो भी है इस आमी की तो यह कच्छी आमी है गाईस और करीबन मैंने आदा किलो की लगबार ली है और इसकी मैं बहुत यह अच्छी सी रेसिपी बनाने वाली हूँ चट पटी सी और खटी मीठी और आपके मुह में पानी ला देने वाली और बहुत यह अच्छी से ठंड़क देने वाली तो यह बहुत यह अच्छी बन के रेड़ी हूईगी गाईस इसके लिए आपको कुछ नहीं लेना है आपको लेना है कच्छी आमी तो यह मैंने कच्छी बनाने वाली हूँ तो उसके लिए आपको क्या करना सबसे पहले तो आपको इन कच्ची के जो कच्ची से धो लेना है और धोने के बाद में जो इसका उपर का पार्ट चिल का है उसको अच्चे से छील देना है तो गैस इसकी रेसिपी न बहुत ही टेस्टी बन की रहती है कई कई रेसिपी जिसकी बनती है जैसे अचार हो गया चटनी हो गई कई रेसिपी जिसकी बने आई जाती है लेकिन ना तो हम आज अचार बनाने वाले है ना इसकी कोई चटनी बनाने वाले है ना कोई सबजी बनाने वाले है तो इसकी हम बनाने वाले क्या है ये तो आप वीड जादा ही सोप्ट था तो इसको मेरे को कुछ भी नहीं करना पड़ा वैसे इसको कट करना पड़ा अंदर का जो इसका गुटली यानी सीट्स बोल दीजिए तो उसको निकाल दिया है मैंने और एक छोटे-छोटे मैं टुकडे करने वाली हो तो आपके पास जैसे आपके पास क कट-पटा टेस्ट आने वाला है तो मैंने कच्ची आमिया करीब आदा किलो के लब बली है आप कितनी क्वांटिटी में इसको बनाना चाहते हो उसके अकोडिंग देख लीजिएगा आप कच्ची आमी तो यह मैं इसके उपर का चिलका तो निकाले लिया है और जो आप इसक सारी धेट सारी बना के और फ्रीज में रखोगे और जबी आपका मन करेगा जट से आप एक खालोगे बहुत अच्छा सा आपको लगेगा ठंडा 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 कूल कूल चटपटा सा बहुत ही ज़्यादा आपको मजाने वाला है तो पूरी में इस तरह से कच्ची आमियो को कट कर लिया है और साती में लिया है मैंने हर हरा पोधिना तो पोधिना जरू लीजिएगा इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है यह आपको पोधिना ना पसंद हो तो इसकीप कर दीजिएगा अब लेंगे हम एक जार और उसमें हम डालेंगे छोटी-छोटी क्यूप्स इसमें हमने कच्चियामी कट की है उन्हों को हम डाल देंगे और पोधिना इसमें हम डालेंगे तो पोधिना आपको पसंद ना हो तो इसकीप कर दीजिएगा लेकिन यह बहुत अच्छा सा टेस्ट लेके आता है और फ्रेशनेस आपको फील होती है तो गैसी मेरा जार है न आ खुड़ाइबा तो ऐसमें ना तो घी लगएगा ना तेल लगएगा हलका सा आपको बाद में लास्ट में लगएगा इसमें कुछ पी नहीं लगता है ओईल ओईल कुछ नहीं लगता है और नहीं घी लगता है और सिंपली आपको सीधा इसमें डाल देना है पूरा प्यूरी जो इसमें बनाया है पूरा मैं इसमें डाल दे रही हूँ तो करीबन आदा किलो की लबब मैंने कच्ची आमी ली थी ता उसी का मैं बना रही हूँ होगा कि नीचे लगता नहीं है तले में यह आपके पार रचि कड़ाइन है तो मोता तले आप कोई भी बूतन ले ली Shaedal अवर अब सबसे पहले इसमें मैंने डाल आ साधा नमग दालना में डालना है लाल वह कोड़ से कची तेस्ट यपे बड़ना है चीने कोड़ योग Susanna ताकि आपकी जो भी रेचिपी आप ये बना रहे हो, ये बिलको ट detox बने अच्छी बने, त्थी आपको मिला लेना है ताकि इसमें शूगर अच्छे से melt हूझाये, अच्छे से घुल मिल जाये और फिर ही हम इसको रहने हैं, गेज पे ताकि हम इसमें टेस्ट में पता चल सकी कि हमाया सूगर साइड डाली एक नहीं डाली है पूरा टेस्ट अच्छे से बैलेंस हो फिर वाद में हम इसको रखेंगे गहांस पे फिर वाद में ही हम बनाने वाले हैं तो इसमें मैंने सूगर सब भी मसाले मैंने इसमें एड़ कर दिये हैं तो जो आपको चीज ना पसंदो नो उसको skip कर सकते हो तो अब मैंने इंडेक्शन पे रखके मैं इसको पका रही हूँ आप गैस पे पकाईए इंडेक्शन पे पकाईए लेकिन आपको flame रखनी है slow to medium पे रखनी है तो यह मैं चलाती जा रही हूँ तो इसको कब तक चलाना है आपको जैसे इसकी consistency बिल्कुल ऐसे हो जाए कि यह अलगी दिखने लगेगा बिल्कुल सूग जाए इसका पानी सूग जाए जब तक इसको अच्छे से चलाना है और बीच में बिल्कुल वे नहीं छोड़ना है यह आप इसको बीच में छोड़ दोगे तो आपका नीचे लग सकता है और टेस्ट इसका खराब हो सकता है इस बात का भी धान रखिएगा अब मैं इसमें डालने वाली हूँ चीली फ्लेक्स तो चीली फ्लेक्स में जैसे आपके घर में होते होंगे जैसे आप पिजजा लाते हो तो उसके साथ भी आते हैं तो मैं ऐसे पाउचेज यह एश्टा में रखती हूँ ताकि कोई भी रेसिपीज में मेरे काम आ जाए तो कई चीजे हम खुदी कई चीजों के साथ आते हैं तो उसको आप ओगनाईच करके रखोगे ना तो कई रेसिपीज में काम आता है तो गैस यह कुछ ही इस तरह का इसका कलर नजर आ रहा है लेकिन यह इस तरह से अच्छा नहीं लग रहा था तो इसलिए मैं ने इसमें डाल है और यह शुड़ा सा फूर कलर ग्रीन वाला फूर कलर यह अप चाहों तो मड डालिएगा इससे कोई टेश्ट आता नहीं लेकिन मैं वीडियो मैं अच्छा लगे उसके लिए मैं डाल रहे हूं गर्राइन वाला फूर कलर तकि कच्चियामी जैसा इसका कलर दीखे तो इस ले में इसमें डाला है ऐसा कल लए हूता नहीं लेकिन इस तरह से कलर लाने के लिए में इसमें डाला है तो यह बाद में पूरा इसमें डाल देना है तो इसको डाल देंगी और फिर बाद में पूरी इसको एक थाले में फेला लूँगी फेला लेंगी तो आप ज्यादधा कॉन्टिटी में बना रहे हो ना तो आप जिस आपको ठीक लगे वेसर रखेगा मैं अच्छे से इसम ज्यादा quantity में है नहीं तो पूरा अच्छे से पतली layer में फेल जाएगा इधी मोटी layer में फेलेगा तो इसको सूखने में ज्यादा time लगेगा दो दिन भी लग सकते हैं लेकिन पतली layer में है एक में सूख के हाथ लगा कि मैं देख रही हूँ तो यह बिलकुर अच्छे से सूख गई है और मैं knife से cut कर लूँगी तो जैसे भी आप cut करना चाहरी हूँ चाहिए slice में पतली प्रली slice में जैसे पिज़ा वाली slice नहीं है तो इस तरह से भी cut कर सकते हो लेकिन में इस slice cut करके इस तरह से लेंगे ना तो क्या होगा जब भी आपका थोड़ा वूद खाने का मन करें से नहीं कि आप डेर सारा लो ऐसा तो करता नहीं है तो आप candy बना लीजिए गा या पतली प्ले slice में निकाल लीजिए गा तो जैसा आपको ठीकल के वैसे करिए मैं candy बना के रखरी हूँ ताकि करना है उसके लिए मैं आगे बताती हूँ तो एक बाउल में इनों को सभी candies को मैं निकाल ले रही हूँ तो देशे त्यों गैसे बाउल में मैंने पूरी candy डाल दी है और मैं इसमें क्या एड़ करने वाली हूँ ताकि इसका चिपचिपासा ना रहे चिपचिपासा रहता है तो इसके लिए मैं कुछ ने करने वाले उपर इसमें डालने वाली हूँ शूगर पाउडर यानि चीनी का पाउडर मैंने पीस के इसके उपर डाल दिया तो इससे होगा क्या ये dry dry भी हो जाएगी और फिर बाद में इसको हम रखेंगे ना तो इससे उपर से ये coat भी हो जा बाद लिएगा हाथ निये को जा अधर वो जाती है तू इस बात का ज़रूर जान रखेंगा और इसको तक आराम से श्टूर करके ये मैं जब भी ते इसमें मैं इसमें इस्टोर करके रख़ँगे एक बाउल ले रहे हो इस डिबब्य में मैं इसमें स्टोर करके फ्रीज में रख़ँगे ये महारे बनी रहेगी अच्छ से तुम्हेद करती हूं आपको 있고요 편al dil आई हो केंड़ी पसंद आई हो तब पीद को लैख करिएगा मेर को करेंगे सब्सक्राइब तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में लेक्रेसीपी में बाई एंटिक यार